Welcome friend, मैं मंतोष और आप देख रहे हैं मेरे YouTube channel Technical Mantosh Dey में। सो फ्रेंड्स, aaj ke is video में हम लोग बात करने वाले हैं कि आप बैंक ऑफ इंडिया का स्टेटमेंट किस तरह से निकालिएगा, वो भी, वो भी घर बैठे खुद से अपने mobile पे। तो फ्रेंड्स, अगर आपने अभी तक अपना बैंक ऑफ इंडिया का स्टेटमेंट निकाल नहीं पा रहे हैं तो ये video आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल होने वाला है। इस video को देखकर आप आसानी से अपने बैंक ऑफ इंडिया का ऑनलाइन स्टेटमेंट निकाल सकते हैं। तो चलिए video को शुरू करने से पहले आप सभी से एक रिक्वेस्ट है, अगर आप मेरे चैनल में नए आए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को प्रेस करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर दें ताकि मेरे लेटेस्ट video का अपडेट आप तक पहुँच सके। तो चलिए video को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, अपने बैंक ऑफ इंडिया का जो एप्लीकेशन को इंस्टॉल करके रखा है उसको आपको ओपन कर लेना है। तो चलिए हम लोग ओपन कर लेते हैं। ओपन कर लेने के बाद आप देख सकते हैं आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाता है, जहां पे आपसे mobile नंबर या यूज़र आईडी या कंज्यूमर आईडी आप मांगा जाता है। उसके बाद आपने जो पिन को सेट करके रखा है, लॉगिन पिन आपने जो सेट करके रखा वो पिन आपको यहाँ पे फिल करना होगा और उसके बाद लॉगिन वाले बटन पे क्लिक कर देना है। तो चलिए पहले हम लोग अपना कस्टमर आईडी और लॉगिन पिन को फिल कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे अपना यूज़र आईडी और जो पिन था दोनों को फिल कर दिए हैं। अब आपको क्या करना है, लॉगिन वाले बटन पे क्लिक कर देना है। जैसे आप लॉगिन वाले बटन पे क्लिक करते हैं यहाँ पे प्रोसेसिंग होगा और आप अपने ऐप्स में लॉगिन कर जाइएगा। तो आप देख सकते हैं आपका जो नेट बैंकिंग है वो यहाँ पे ओपन हो चुका है। तो अब आपको यहाँ पे क्या करना है, अपना जो स्टेटमेंट को निकालने के लिए यहाँ पे आपको एक ऑप्शन देखने के लिए मिल रहा है एम पासबुक। आपको क्या करना होगा, इस पर क्लिक करना है। इस पर आप जैसे ही क्लिक करते हैं आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस दिखेगा। यहाँ पे आपका जो अकाउंट नंबर है वो आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएगा। तो आपको क्या करना है, इस पर टच करना है। यहाँ पे आप जैसे ही टच करते हैं आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे आप यहाँ पे कब से निकालना चाहते हैं स्टेटमेंट, आप कितने दिनों का निकालना चाहते हैं वो आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना होगा। तो चलिए पहले हम लोग यहाँ पे सिलेक्ट कर लेते हैं। तो यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जा रहा है फ्रॉम डेट, मतलब आप कब से, और टू डेट मतलब कब तक। तो चलिए हम लोग यहाँ पे डेट को फिल कर लेते हैं। डेट को सिलेक्ट कर लिए हैं। उसके बाद आपको क्या करना है, टू डेट में आपको अभी का डेट जो है वो डेट आपको यहाँ पे रहने देना है। तो चलिए हम लोग इसको भी सिलेक्ट कर लेते हैं। दोनों डेट को सिलेक्ट कर लेने के बाद आपको क्या करना होगा, थोड़ा सा आपको यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करके नीचे आना होगा। नीचे आने के बाद आप देख सकते हैं आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल जा रहा है गेट स्टेटमेंट। तो आपको क्या करना है, ये गेट स्टेटमेंट वाले बटन पे क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पे क्लिक करते हैं यहाँ पे आपका जो स्टेटमेंट है वो आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएगा। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे थोड़ा सा मैं mobile को इस तरह से घुमा दे रहा हूँ। आप देख सकते हैं यहाँ पे जो है आपका स्टेटमेंट, वो सारा स्टेटमेंट आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएगा। आपका कब पैसा आया है, कब पैसा कटा है, कौन सा पैसे में आपको कितना इंटरेस्ट मिला है, सारा आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएगा। अगर आप चाहते हैं कि इसको download करने के लिए तो आपको क्या करना होगा, यहाँ पे एक आपको बटन देखने के लिए मिल रहा है जनरेट pdf, तो आपको ये pdf वाले बटन पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे आप जैसे ही क्लिक करते हैं आपका जो पासबुक है वो आपका pdf में जनरेट हो जाएगा। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे आपका जो पासबुक है वो download हो चुका है। किस तरह से ओपन होगा, किस तरह से आपको यहाँ पे कोड डालना होगा वो आपको यहाँ पे दिखाया गया है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं password for PDF is four digit आपका followed by last four digit of your registered mobile number. आपका जो रजिस्टर्ड mobile नंबर है उस mobile नंबर का लास्ट फोर डिजिट नंबर को आपको password के तौर पर यूज करना होगा। तो चलिए हम लोग यहाँ पे ओके वाले बटन पे क्लिक करते हैं। ओके वाले बटन पे जैसे ही क्लिक करेंगे आप देख सकते हैं मेरा जो pdf का है वो यहाँ पे download हो चुका है। यहाँ पे आपको password के तौर पर क्या देना है तो अपने mobile का पहला चार अक्षर, उसके बाद आपके mobile का लास्ट का जो चार अक्षर है वो आपको यहाँ पे फिल करना होगा। मतलब कुल आठ अक्षर आपको यहाँ पे फिल करने होंगे, बीच का जो दो अक्षर है वो आपको यहाँ पे फिल नहीं करना है। तो चलिए हम लोग यहाँ पे फिल कर लेते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे mobile नंबर को फिल कर दिया। अब चलिए हम लोग यहाँ पे ओके पे क्लिक करते हैं। ओके पे जैसे ही क्लिक करेंगे आपका pdf में जो स्टेटमेंट है वो यहाँ पे download हो जाएगा। तो आप देख सकते हैं मेरा जो स्टेटमेंट है, मैं आपको यहाँ पे जूम करके दिखा दे रहा हूँ, स्टेटमेंट है वो भी आपका pdf में download हो चुका है। तो इस तरह से Friends अगर अभी तक आपने स्टेटमेंट को download नहीं किया है तो आप आसानी से download कर सकते हैं। तो आशा करते हैं ये video आपको पूरी तरह समझ में आ गया है। अगर mera video आपको अच्छा लगा तो मेरे video पे एक लाइक कर दीजिएगा और अगर मेरे चैनल में नए आए हैं तो मेरे चैनल को subscribe कर दीजिएगा। video को लास्ट तक देखने के लिए thank you.